Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका English Advantage की ऑनलाइन क्लासेस में। आ, दोस्तों इस वीडियो में मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ डेली vocab का पार्ट फाइव और इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड लिए हैं मैंने, उनको मैं एक्सप्लेन करूंगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है IBPS bank PO के लिए, clerk के लिए और पर्टिकुलरली SSC CGL exam के लिए। और SSC CGL exam आने वाला है, SSC CGL tier one and tier two दोनों के लिए ही ये वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही रेकरिंग काइंड ऑफ वर्ड है, ये आते रहते हैं एग्जाम्स में। तो देखिए ये है फर्स्ट वर्ड <clears throat> mitigate. Mitigate का मतलब है कम करना, किसी भी आ, तकलीफ को कम करना, दर्द को कम करना, उसको हम बोलते हैं मिटिगेट। देखिए इसके दो सिनोनिम्स होंगे, alleviate and lessen. Alleviate and lessen मतलब कम करना, ठीक है। और इसके एंटोनिम्स होंगे एग्रावेट और वर्सन। एग्रावेट का मतलब है कि आ, कोई सिचुएशन बेकार है और उसको बेकार कर देना, यानी जिसको हिंदी में बोलते हैं बद से बदतर कर देना, उसको हम बोलते हैं एग्रावेट। और वर्सन का भी वही मतलब है, वैड, वैड का जो एडजेक्टिव फॉर्म है वो है वर्सन, वर्स कर देना उसको। तो एग्रावेट और वर्सन इसके एंटोनिम्स होंगे। और मिटिगेट का मतलब है कम करना, और इसका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो सिनोनिम है वो है एलिविएट। एलिविएट का मतलब है कम करना। देखिए फोटो में आप देखिए, आ, ये दर्द को कम कर रहे हैं, मसाज करके या मालिश करके उस दर्द को कम कर रहे हैं, तो उसको हम बोलेंगे मिटिगेट। मिटिगेट को आप याद रख सकते हैं, आ, मिटिगेट मतलब मिटना, यानी दर्द का कम होना और तकलीफ का कम होना, उसको हम बोलते हैं मिटिगेट। और ये वर्ब है मिटिगेट, और इसका जो नाउन फॉर्म होगा वो होगा मिटिगेशन। मिटिगेशन मतलब दर्द का कम होना। और देखिए ये है इसका example sentence, the doctor has given him medicine to mitigate his pain. उसके दर्द को कम करने के लिए डॉक्टर ने उसको मेडिसिन दे दी है। तो मिटिगेट का मतलब है कम करना, इसके सिनोनिम्स होंगे आपके एलिविएट और लेसिन, और इसके एंटोनिम्स होंगे एग्रावेट और वर्सन, ठीक है। तो चलिए दूसरा वर्ड देखते हैं, एक्सोनरेट। एक्सोनरेट का मतलब होता है किसी व्यक्ति के ऊपर जो आरोप लगा हुआ है उसको पूरी तरीके से मुक्त कर देना उस आरोप से, और जिसको हम बोलते हैं हिंदी में बरी कर देना या हक बहाल करना उसका, ठीक है। तो एक्सोनरेट एक वर्ब है, एक्सोनरेशन आपका नाउन है। तो एक्विट होगा बरी करना, एक्विट। एक्विट का मतलब भी होता है बरी करना, एब्जॉल्व भी होता है इसका, एब्जॉल्व। और डिस्चार्ज तो बहुत सिंपल वर्ड है, हॉस्पिटल्स में यूज होता है डिस्चार्ज। और एक्विट को आप याद रख सकते हैं क्विट। देखिए क्विट का मतलब क्या होता है, छोड़ना। तो किसी को यदि आप छोड़ते हैं तो एक्विट करते हैं, मतलब उसको बरी कर दिया आपने। और एक्सोनरेट, एक्सोनरेट को आप याद कैसे रखेंगे, एक्सोनरेट को देखिए, एक्स को आप याद रखिए, एक्स इसमें वर्ड आ रहा है और एक्स को जोड़िए आप एग्जिट से। एग्जिट का मतलब है बाहर जाना। तो जब कोई व्यक्ति फ्री हो जाता है, डिस्चार्ज हो जाता है, तो वह बाहर जाता है। तो इसको हम एक्सोनरेट का मतलब बाहर जाना, मतलब वो रिहा हो गया, फ्री हो गया, एक्विट हो गया। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है एब्जॉल्व। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, एब्जॉल्व, रिहा होना, और एक्विट, ठीक है। और इसका एक मतलब है बरी हो जाना या हक का बहाल हो जाना, free from all allegations, duty और ऑब्लिगेशंस। तो ये इसका मतलब होगा एक्सोनरेट का। इसके एंटोनिम्स होंगे ब्लेम और अक्यूज, ब्लेम एंड अक्यूज, ये इसके एंटोनिम्स होंगे। और इसके एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, इसके एग्जाम्पल सेंटेंस हैं, Pope Clement fifth exonerated the king from his oath to the barons. Barons के प्रति उसको जो उनकी जो राजा की जो ओथ थी उससे पोप ने उसको मुक्त कर दिया। The report exonerated the crew from all responsibilities for the collisions. Collision जो हुआ, जो मुठभेड़ हुई, जो टक्कर हुई, उस रिपोर्ट uh, के थ्रू उनको uh, जो क्रू था उसको उससे फ्री कर दिया गया, एक्सोनरेट कर दिया गया। तो देखिए ये एक्सोनरेट हो गए हैं, ये महाशय इनको एक्सोनरेट कर दिया गया है। देखिए ये कितने खुश हो रहे हैं। और ये कोर्ट का सीन है, वहाँ पर इनको बरी कर दिया गया है, जो इनके ऊपर आरोप लगा हुआ था उससे उनको बरू बरी कर दिया गया है। तो इसलिए ये उसका सीन है। और इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैंने फ़ोटो भी इंक्लूड किया है, इंक्लूड किया है, तो उससे आपको ये वर्ड आराम से आसान से आसानी से याद रहेंगे। और मैं आपको tricks भी बताऊंगा। आ, जैसे मैंने एक्सोनरेट की ट्रिक बताई कि एक्स याद रखिए, एक्स मतलब एग्जिट, और बाहर कोई व्यक्ति तब जाता है जब वो बरी हो जाता है, एक्विट हो जाता है। और एक्विट का मतलब छोड़ना, यानी किसी व्यक्ति को हमने छोड़ दिया, क्विट मतलब छोड़ना। तो इस तरीके से आप इस वर्ड को याद रख सकते हैं। एक्विट मतलब बरी होना और एक्सोनरेट मतलब सभी अपराधों से, सभी दोषों से मुक्त कर देना, या किसी को उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी से या ऑब्लिगेशन से मुक्त कर देना या डिस्चार्ज कर देना, उसको हम बोलते हैं एक्सोनरेट। और बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये। नेक्स्ट देखते हैं कंसीलिएट। कंसीलिएट का मतलब है संतुष्ट करना या उसको अपीज करना या शांत करना, ठीक है। तो जैसे गवर्नमेंट, जैसे इंडिया और पाकिस्तान में चलता रहता है, कश्मीर का ये इशू चलता रहता है, और आपने सुना होगा एक जैसे माइनॉरिटीज़ के लिए गवर्नमेंट संतुष्ट करती रहती है माइनॉरिटी को। तो इसके लिए एक वर्ड और है अपीजमेंट। अपीज का मतलब भी है शांत करना या संतुष्ट करना। और इसके लिए मैंने इंपॉर्टेंट वर्ड्स लिए हैं, एक तो पैसिफाई है और प्लेकेट है, प्लेकेट बहुत आता है एग्जाम में, और मॉलीफाई। मॉलीफाई, प्लेकेट और पैसिफाई, इनका मतलब है शांत करना या समझौता करना या बातचीत करके उस चीज़ को शांत करना, संतुष्ट करना। और ये एक वर्ब है कंसीलिएट, कंसीलिएशन आपका नाउन फॉर्म होगी। देखिए आप फोटो में देख सकते हैं इनको शांत किया जा रहा है।
और एंटोनिम होगा इसका प्रवोक और इंसाइट। प्रवोक का मतलब होता है भड़काना, किसी व्यक्ति को किसी आ, काम करने के लिए भड़काना। इंसाइट भी बहुत अच्छा वर्ड है, इंसाइट कर दिया उसको, भड़का दिया या उकसा दिया, उसको हम बोलते हैं प्रवोक या इंसाइट। तो प्रवोक और इंसाइट इसके एंटोनिम होंगे, प्रवोक और इंसाइट ये इसके एंटोनिम होंगे। और कंसीलिएट के सिनोनिम्स होंगे पैसिफाई, प्लेकेट और मॉलीफाई। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। आ, देखिए इसके एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, इसको आप, इससे आपको पूरी अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। There were attempts to conciliate to get resolution but with no success. Attempts हो रहे थे कंसीलिएशन के, समझौता होने के, लेकिन उससे कोई सक्सेस नहीं मिल रही थी। और सारे ही वर्ड मैंने ये SSC CGL exam को और IBPS clerk exam को ध्यान में रखते हुए इंक्लूड किए हैं। मैंने यहाँ पर इंडिकेट किया है IBPS PO, लेकिन IBPS PO के अलावा ये SBI clerk और आपका IBPS clerk और SSC CGL exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। SSC CGL tier 1 के लिए भी और टीयर 2 के लिए भी। टीयर 2 के लिए पर्टिकुलरली बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि उसमें बड़ा पोर्शन होता है SSC CGL tier 2 में और काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं। और ये बेसिक वर्ड है और ये वर्ड यदि आप ग्रेस्प करते हैं इन वर्ड्स को तो आप reading comprehension, cloze test, sentence correction को बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड है, ये इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं डेस्टिट्यूट। देखिए डेस्टिट्यूट का मतलब है अभावग्रस्त, कंगाल या गरीब व्यक्ति, उसको हम बोलेंगे डेस्टिट्यूट। और ये एडजेक्टिव है क्योंकि ये किसी व्यक्ति की विशेषता बता रहा है तो इसलिए ये एडजेक्टिव हुआ है। यहाँ मैंने इंडिकेट किया है एडजेक्टिव, इसका मतलब होगा अभावग्रस्त, गरीब या कंगाल। देखिए ये लड़का बैठा हुआ है यहाँ पर कंगाल, कंगाली की हालत में, और पूरा दृश्य देखिए कैसा दिख रहा है कि सारे एकदम गरीब और कंगाल लोग हैं यहाँ पर। देखिए कैसा दृश्य है। और एंटोनिम्स होंगे इसके वेल ऑफ, रिच और वेल्दी, ठीक है, डेस्टिट्यूट। और इसके सिनोनिम्स देखिए पुअर, गरीब, पेनीलेस, पेनी हम बोलते हैं सिक्के को, तो जिसके पास एक भी सिक्का नहीं है वो गरीब है या दरिद्र है या अभावग्रस्त है, उसको हम बोलेंगे पेनीलेस। और इम्पोवेरिस्ड, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉवर्टी से बना है, इम्पोवेरिस्ड पॉवर्टी से बना है ये, पॉवर्टी मतलब गरीबी, तो उससे बना है ये पेनीलेस और आपका पुअर। और इसके एंटोनिम्स देखिए वेल ऑफ, रिच और वेल्दी। ये है इसका example sentence, his father had died and his destitute mother, two sisters and a brother had ended up living in a roadside hut made of bamboo. एक गरीबी की हालत को दर्शा रहे हैं सेंटेंस के द्वारा और बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है ये डेस्टिट्यूट।
जिसका मतलब है गरीब। चलिए आगे वर्ड देखते हैं, कॉनंड्रम। कॉनंड्रम का मतलब है एक ऐसी रिडल या एक ऐसी पहेली या एक ऐसी समस्या जिसका हल नहीं निकल रहा है, जिसको, जिसको, जिसका हल ढूंढना बहुत मुश्किल है। देखिए पजल, मिस्ट्री का मतलब तो रहस्य होता है, मिस्ट्री, पजल और एनिग्मा और रिडल। यदि कोई चीज़ बहुत कठिन है इसको सॉल्व करना तो उसको हम बोलेंगे एनिग्मेटिक। एनिग्मेटिक एक एडजेक्टिव होगा और कॉनंड्रम या एनिग्मा नाउन है, ठीक है। एनिग्मा नाउन होगा, रिडल नाउन है, मिस्ट्री नाउन है और पजल नाउन है। और अगर मैं इसको एनिग्मेटिक कर दूं तो वो एडजेक्टिव हो जाएगा। एंटोनिम होंगे इसके क्लैरिफिकेशन और सॉल्यूशन। अब देखिए इसका example sentence, the pre schooler with me are absolutely no use in solving this conundrum, but they do like this shiny photos of chicken feet. Very important sentence. और कॉनंड्रम का मतलब है पहेली या रिडल या एनिग्मा। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। ब्यूकॉलिक का मतलब है गांव से संबंधित यानी ग्रामीण, और ये एक एडजेक्टिव है। कंट्री साइड का मतलब भी ग्रामीण होता है, country side, countrified. Rustic, rustic हम ऐसे व्यक्ति को भी बोलते हैं जो गांव का है, ग्रामीण है, और जो गमार टाइप का है उसको भी हम रस्टिक बोलते हैं। पेस्टोरल बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, पेस्टोरल और रूरल। तो ब्यूकॉलिक को आप याद कैसे रखेंगे? ब्यूकॉलिक को आप याद रख सकते हैं ब्यूटी से। ब्यूकॉलिक मतलब ब्यूटीफुल या ब्यूटी, और ब्यूटी या ग्रीनरी हमें नॉर्मली मिलती है गाँवों में, ठीक है। तो ब्यूकॉलिक का मतलब है रूरल। इस तरीके से इसको लिंक करके आप याद रख सकते हैं। अर्बन का मतलब होगा शहरी। और अब देखिए example sentence, Morpeth is an historic inland river port with a bucolic feel on the banks of the Hunter River, 168 kilometre north of Sydney. एक सिटी का सीन है, वहां पर बता रहे हैं कि वो इसलिए खूबसूरत है क्योंकि वो गांव के नज़दीक है। तो ब्यूकॉलिक का मतलब होगा आपका पेस्टोरल या रूरल, और इसका एंटोनिम होगा अर्बन। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। सभी हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड हैं और सभी के एग्जाम्स में आने की संभावना है, और बेसिक वर्ड्स भी हैं, और इन वर्ड्स का बहुत यूज होता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में, क्लोज टेस्ट में। तो इनको अच्छे तरीके से आप पूरे वीडियो को एंड तक देखिए, और इसमें एंड में मैं आपका रिवीजन भी करवाऊंगा आपके जो फोर्थ में एग्जाम्स के लिए सारे वर्ड आपको रट जाएंगे। और ये वर्ड, ये वाला वीडियो ट्यूटोरियल मैं हिंदी में रिकॉर्ड कर रहा हूँ और इसका इंग्लिश वर्जन भी आप देख सकते हैं इंग्लिश की प्लेलिस्ट में जाकर, क्योंकि एक ही वीडियो के आ, मैं हिंदी वर्जन भी रिकॉर्ड करता हूँ और इंग्लिश वर्जन भी रिकॉर्ड करता हूँ, दोनों वर्जन आप देख सकते हैं।
आ, तो देखिए क्विक्सोटिक बहुत कॉमन वर्ड है, कई एग्जाम में आ चुका है। क्विक्सोटिक का मतलब है अव्यवहारिक या जो चीज़ प्रैक्टिकल नहीं है, जो चीज़ बिल्कुल भी प्रैक्टिकल नहीं है उसको हम बोलते हैं क्विक्सोटिक। इम्प्रैक्टिकल, अनरियलिस्टिक, यूटोपियन और शिमेरिकल। देखिए शिमेरिकल का मतलब भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये भी, शिमेरिकल। यूटोपिया का मतलब होता है एक आदर्श राज्य या राम राज्य जो होता है उसको हम बोलते हैं यूटोपिया या यूटोपियन रिपब्लिक। और इसका एंटोनिम होता है डिस्टोपिया। डिस्टोपिया मतलब यहाँ पर सारी चीज़ें बेकार हैं, कोई पूरी तरीके से एनार्की है, कोई रूल नहीं है, उसको हम बोलते हैं डिस्टोपिया। और यूटोपिया का मतलब होता है राम राज्य या परफेक्ट स्टेट, और आप बोल सकते हैं a place where everything is perfect. So utopian का मतलब हुआ, लेकिन ऐसी चीज़ होती नहीं है रियलिटी में, तो इसलिए यूटोपियन भी इसका सिनोनिम है, लेकिन इसका एग्जैक्ट सिनोनिम है इम्प्रैक्टिकल और अनरियलिस्टिक। और शिमेरिकल ये वर्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम में आ चुका है। यूटोपियन का मतलब है परफेक्ट स्टेट, ठीक है। देखिए यहाँ पर ऐसा लग रहा है जैसे कि आप जन्नत में आए हुए हैं, सीन को देख के ऐसा लग रहा है कि आप आ, एक बहुत ही अच्छी जगह, बहुत ही परफेक्ट जगह आए हुए हैं, उस सीन को देख के ऐसा लग रहा है। और इसका एंटोनिम होगा प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक या सेंसिबल, ये इसके एंटोनिम्स होंगे। आ, इसका एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, think solid and reliable rather than quixotic and surprising. Very good sentence. Your plan to become a millionaire within a year seems to be a quite quixotic plan. बिल्कुल सही है कि एक साल में करोड़पति और लखपति बनना ये थोड़ा सा अनरियलिस्टिक लगता है, आ, इसलिए इसमें ये सेंटेंस यूज हुआ है। तो क्विक्सोटिक का मतलब है अन इम्प्रैक्टिकल, क्विक्सोटिक मीन्स इम्प्रैक्टिकल। चलिए देखते हैं नेक्स्ट हाई फ्रीक्वेंसी वर्ड देखते हैं हमारा क्या है। नेक्स्ट हाई फ्रीक्वेंसी वर्ड है पैरागॉन। पैरागॉन का मतलब होता है रोल मॉडल या मॉडल ऑफ एक्सीलेंस। जैसे अमिताभ बच्चन है या सचिन तेंदुलकर है या सानिया मिर्जा है, ये है मॉडल ऑफ एक्सीलेंस, जिन्होंने अपनी अपनी फील्ड में एक्सीलेंस को अचीव किया है, इनको हम बोलेंगे मॉडल ऑफ एक्सीलेंस या रोल मॉडल या मॉडल ऑफ परफेक्शन। और इसका एंटोनिम होगा फॉल्टी या इम्परफेक्ट। और एग्जाम्पल सेंटेंस से आप समझ सकते हैं इसको अच्छे तरीके से। The fictional country Aburia is gradually being destroyed by the ruler, a paragon of greed, ambition, stupidity and paranoia. Paranoia एक तरह का पागलपन होता है, एक तरह का उन्माद होता है, उसको बोलते हैं पैरानोया। स्टुपिडिटी मूर्खता, एम्बिशन और ग्रीड मतलब लालच। तो उसका वो एक रोल मॉडल है, वो जो रूलर है, और उसकी वजह से वो कंट्री डिस्ट्रॉय हो रही है।
हम सभी जानते हैं Amitabh Bachchan is a paragon of acting, definitely he is a paragon of acting. एक रोल मॉडल है और एक बेंचमार्क सेट किया है उन्होंने सभी दूसरे एक्टर्स के लिए किस तरह से एक्टिंग होती है। तो पैरागॉन का मतलब है मॉडल ऑफ एक्सीलेंस, यानी और जो व्यक्ति एक मिसाल देता है दूसरों को उसको हम बोलते हैं पैरागॉन। और पैरागॉन यहाँ पर एक नाउन है और मैंने इंडिकेट किया है ऊपर। चलिए नेक्स्ट हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड देखिए, आर्बिट्रेट, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये। और आर्बिट्रेट का जो नाउन फॉर्म होगा वो होगा आर्बिट्रेशन। इसका मतलब है बीच बचाव करना, मीडिएट करना, मध्यस्थता करना, उसको हम बोलते हैं आर्बिट्रेट। ये यहाँ पर एक वर्ब है, क्रिया है, बीच बचाव करना। सो मीडिएट और इंटरपोज, इंटरसीड, इंटरवीन और एडजज। देखिए ये इंटर वाले जितने भी वर्ड हैं, इंटर का मतलब होता है दो लोगों के बीच में, जैसे इंटर क्लास कंपटीशन या इंटर स्कूल कंपटीशन। तो दो लोगों के बीच में जब कोई सेंटेंस बनता है तो इससे आप समझ सकते हैं कि इंटरपोज, इंटरपोज का मतलब है मीडिएट करना, मध्यस्थता करना, इंटरसीड और इंटरवीन। इससे आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर मैंने आपको लिंक दिया है इंटर वर्ड। इंटर का मतलब होता है दो लोगों के बीच में, तो इंटरपोज का मतलब हो गया आ, बीच बचाव करना यानी मीडिएट करना। इंटरसीड और इंटरवीन, ये तो एक बहुत कॉमन वर्ड है इंटरवीन। और एडजज, एडजज करना बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। और यदि आप मध्यस्थता नहीं करते हैं तो आप क्या करेंगे, तो आप इग्नोर करेंगे या निग्लेक्ट करेंगे या हेजिटेट करेंगे आप। तो इसलिए ये वर्ड होगा इसके एंटोनिम्स। देखिए ये एक व्यक्ति है, ये दोनों व्यक्ति लड़ रहे हैं, ये दोनों लोग लड़ रहे हैं और ये बीच में बचाने आया है इनको कि लड़ो मत, तो इसलिए ये इंटरसीड, इंटरपोज या इंटरवीन कर रहा है, इंटरवीन कर रहा है ये व्यक्ति। और सेंटेंस देखिए, Victoria is unique in having the infertility treatment authority to arbitrate on such matter. Infertility treatment के मैटर में जो विक्टोरिया है वो आर्बिट्रेट करने के लिए सफिशियंट है। आ, चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, एप्राइज बोलेंगे इसको। एक होता है एप्राइज और एक होता है अप्रेज, ठीक है। तो इसमें आर आई एस ई आता है अप्राइज में, इसका मतलब होता है किसी व्यक्ति को सूचित करना, और ये है यहां पर वर्ब अप्राइज। और देखिए इसके सिनोनिम्स, इन्फॉर्म करना, ब्रीफ करना या नोटिफाई करना, ठीक है। अप्राइज है ये, ध्यान रखिए। और इस वर्ड के बाद हम सेंटेंस में ऑफ लगाते हैं, apprise of, I was apprised of, ठीक है। इसके बाद हम ऑफ लगाते हैं, इसका मतलब है इन्फॉर्म, ब्रीफ करना या नोटिफाई करना। ब्रीफिंग होती है जैसे मीटिंग्स वगैरह होती हैं, उसमें हम ब्रीफिंग करते हैं, ब्रीफ करते हैं लोगों को और समराइज फॉर्म में लोगों को बताते हैं।
जैसे ये फोटो देखिए, ये दिग्विजय सिंह हैं जो सारे लोगों को नोटिफाई कर रहे हैं, ब्रीफ कर रहे हैं कि क्या प्रोग्रेस हो रही है, क्या डेवलपमेंट हो रहा है, उसके बारे में बता रहे हैं, प्रेस को बता रहे हैं, दिग्विजय सिंह हैं। और इसके एंटोनिम होंगे कंसील और हाइड। यदि आप अप्राइज नहीं करेंगे, किसी को सूचित नहीं करेंगे, तो आप क्या करेंगे, कंसील या हाइड, आपने वो इंफॉर्मेशन हाइड कर लिया, कंसील कर लिया। और इसके देखिए antonyms, sorry example sentences, they can apprise you of room availability, quote rates, contact a hotel for you and tell you when major conventions will be in town. बहुत अच्छा सेंटेंस है कि वे आपको इन्फॉर्म कर सकते हैं रूम अवेलेबिलिटी के बारे में, रेट्स बता सकते हैं, दूसरे होटल से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये इसका मतलब है। और देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा और एक्सप्लेन किया है। अप्रेज मीन्स टू असेस और इवेल्युएट। अप्रेज होता है वो, उसमें आता है आर ए आई एस ई, जिसको हम बोलते हैं अप्रेजल। ये कंपनीज में होता है, ऑर्गेनाइजेशंस में होता है, एम्प्लॉयज़ का साल के आखिरी में एक अप्रेजल होता है जिसमें उनका असेसमेंट किया जाता है कि उनकी परफॉर्मेंस कैसी रही और परफॉर्मेंस के आधार पर उनको वो इंक्रीमेंट, बोनस वगैरह दिए जाते हैं। अप्रेजल मीन्स इवेल्युएशन या असेसमेंट, ठीक है। तो इसमें आप ध्यान रखिए, ये इसमें आता है राइज और इसमें आता है रेज, ठीक है। रेज हम सैलरी इंक्रीमेंट को भी बोलते हैं। I have got a raise, raise का मतलब सैलरी इंक्रीमेंट, सैलरी जब बढ़ती है उसको भी हम रेज बोलते हैं। और ये है आपका, और ये ये है राइज, अपराइज। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये दोनों वर्ड्स और दोनों वर्ड का मीनिंग और इनमें अंतर ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। और इन वर्ड्स में कंफ्यूज मत होइए क्योंकि ये वर्ड बहुत कॉमनली यूज होते हैं सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, अपराइज एंड अपरेज। और नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आपका कैपिचुलेट। कैपिचुलेट का मतलब है, देखिए मिलते जुलते कुछ वर्ड मैं आपको बता रहा हूं। एक होता है रिकैपिचुलेट, एक है आपका कैपिचुलेट और एक है कैपिटलाइज ऑन। तो पहले इस वर्ड को देखते हैं, कैपी कैपिचुलेट। कैपिचुलेट का मतलब है आत्मसमर्पण करना। इसको आप याद कैसे रखेंगे? देखिए, जब राजा महाराजाओं की लड़ाई होती थी तो वो अपनी कैपिटल को समर्पित कर देते थे, हार जाते थे और उनकी जो कैपिटल थी वो दूसरे लोग ले लेते थे। तो इस तरीके से इसको याद आप रख सकते हैं। कैपिचुलेट का मतलब है अपनी कैपिटल किसी को दे देना या समर्पण कर देना। सरेंडर बहुत सिंपल वर्ड है। यील्ड, यील्ड का मतलब ही होता है समर्पण करना या पीछे हट जाना या झुक जाना, उसको हम बोलते हैं यील्ड। और यील्ड हम एग्रीकल्चर में भी यूज करते हैं। यील्ड का मतलब होता है प्रोडक्शन।
पूरे साल में कितना प्रोडक्शन हुआ है उसको हम बोलते हैं यील्ड। गिव इन, ये एक फ्रेजल वर्ब है, इसको आप गिव अप से कंफ्यूज मत होइए, ये गिव इन है, गिव अप नहीं है। गिव अप का मतलब छोड़ना होता है और ये है गिव इन। गिव इन का मतलब है सरेंडर करना। सबमिट, रिलेंट, रिलेंट का मतलब है पीछे हट जाना या कमजोर पड़ जाना। जैसे रिलेंटलेस होता है, रिलेंटलेस जो कमजोर नहीं पड़ रहा, जो पीछे नहीं हट रहा, जो लगातार प्रयास कर रहा है, उसको हम बोलते हैं रिलेंटलेस। गिव वे, ये भी बहुत अच्छा वर्ड है। और सीड, सीड का मतलब भी है पीछे हट जाना, cede, relent, submit, give in. और कैपिचुलेट, ठीक है, कैपिचुलेट को आप कैपिटल से याद रख सकते हैं। देखिए ये इस व्यक्ति ने इसके सामने समर्पण कर दिया है, आ, फोटो से आप देख सकते हैं। और यदि आप समर्पण नहीं करते हैं तो आप क्या करते हैं, तो आप करते हैं रेजिस्ट, फाइट या कॉन्कर। रेजिस्ट करते हैं, आप प्रतिरोध करते हैं, पीछे नहीं हटते हैं, आप, आप लड़ते हैं, ठीक है, तो उसको हम बोलेंगे रेजिस्ट और इसका नाउन फॉर्म होगा आपका रेजिस्टेंस। और इसका एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, the country still refuses to capitulate despite its weakening army and dwindling resources. मतलब एक देश है वो अभी भी सरेंडर करने से मना कर रहा है, हालांकि इसकी जो आर्मी है वो वीक होती जा रही है और रिसोर्सेज जो है वो कम होते जा रहे हैं, ड्विंडलिंग रिसोर्सेज मतलब डिक्लाइन होते जा रहे हैं। तो कैपिचुलेट का मतलब है आत्मसमर्पण करना, रिकैपिचुलेट का मतलब है समराइज करना किसी चीज को, उसको बोलते हैं रिकैप या रिकैपिचुलेट। और कैपिटल, कैपिटलाइज ऑन, कैपिटलाइज ऑन का मतलब है किसी चीज का फायदा उठाना, किसी चीज को इनकैश करना, उसको हम बोलते हैं कैपिटलाइज ऑन। और ये है आपका कैपिचुलेट यानी आत्मसमर्पण करना, और ये यहां पर है वर्ब कैपिचुलेट। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, बी मोन। देखिए बी मोन का मतलब क्या है, जब आपको कोई दुख होता है, जब आपको कोई शोक होता है, किसी भी चीज का दुख होता है, तो आप मौन हो जाते हैं, सोचने लगते हैं। तो इस तरीके से आप इस वर्ड को याद रख सकते हैं। ये याद रखने की मैं आपको ट्रिक बता रहा हूं कि बी मौन मतलब मौन हो जाना, और मौन कब होंगे आप, जब आप बहुत ज्यादा अंदर से दुखी होंगे, तो उसको हम बोलते हैं बी मौन। इस तरह से हिंदी और इंग्लिश को मैंने लिंक करके मैं आपको बता रहा हूं कि किस तरीके से आप इन वर्ड्स को याद रख सकते हैं, क्योंकि वर्ड्स तो बहुत हैं लेकिन मेन चीज़ है कि इनको याद रख पाना और एग्जाम में ये स्ट्राइक कर पाना। जब एग्जाम होता है तो उस समय ये वर्ड आपको याद नहीं आते, लेकिन इस जो मैं ट्रिक बता रहा हूं उस ट्रिक से आप याद करेंगे तो जिंदगी भर के लिए ये वर्ड आपको याद हो जाएंगे। बीमोन, मॉर्न, ग्रीव, डिप्लोर, ये बहुत अच्छा वर्ड है डिप्लोर, डिप्लोरेबल मतलब शोचनीय। लेमेंट के एग्जाम में आ चुका है ये लेमेंट, रू, और बीवेल, बीवेल का मतलब एक्चुअली होता है, आ, दुख की वजह से कराहना, उसको हम बोलते हैं बीवेल। और सिंग द ब्लूज, ये एक इडियम है, ये एक मुहावरा है। और ब्लू का मतलब होता है शोक या दुख, तो सिंग द ब्लूज का मतलब हुआ शोक प्रकट करना, सिंग द ब्लूज। बीवेल मतलब कराहना या रोना, रू पश्चाताप करना, लेमेंट दुख व्यक्त करना, डिप्लोर कोई चीज का, आ, किसी चीज पर बहुत दुख व्यक्त करना, डिप्लोरेबल यानी सोचनीय, ग्रीव जैसे ग्रीवेंसेस होती हैं, शिकायतें, और मॉर्न, मॉर्नफुल इसका एडजेक्टिव बन जाएगा मॉर्नफुल यानी बहुत ज़्यादा दुखी। तो बीमोन का मतलब हुआ दुख प्रकट करना, और ये है यहाँ पर वर्ब। देखिए ये हार गया है किसी मैच वगैरह में, ये कोई प्लेयर है, एकदम शौक रह गया है, दुख प्रकट कर रहा है, तो ये बीमोन की हालत में है इस समय। और इसका एंटोनिम होगा एंजॉय, रिजॉइस और bless. Many people bemoan the shallow and silly apps available on Facebook. बिल्कुल सही सेंटेंस है ये, काफ़ी लोग उसको, उसका दुख प्रकट करते हैं और बोलते हैं कि ये चीज़ सही नहीं है। तो बीमोन का मतलब हुआ मॉर्न। अरेंट, अरेंट का मतलब है एब्सोल्यूट, अरेंट का मतलब है एब्सोल्यूट। इस ए से आप याद रख सकते हैं, अरेंट और एब्सोल्यूट दोनों में ही ए आता है शुरू में, तो इस अरेंट का मतलब हुआ एब्सोल्यूट यानी पूरी तरीके से। जैसे अगर मैं बोलूं अरेंट नॉनसेंस, तो इसका मतलब हुआ है पूरी तरीके से ये नॉनसेंस है, ये खरा नॉनसेंस है, पक्का नॉनसेंस है, इसमें कुछ भी सेंस, सेंसिबल नहीं है। Complete, utter, total, absolute and downright, ये वर्ड हैं जिनका मतलब होता है एब्सोल्यूट, पूरी तरीके से या पक्का, ठीक है। और पार्शियल होगा इसका एंटोनिम। और देखिए ये वर्ड और ये वर्ड में अंतर है, इसमें ए है A double R A N T और इसमें है E double R A N T, errant. इस एरेंट का मतलब है, देखिए इसमें ई दिया हुआ है और ई का मतलब है एरर, यानी जिसने एरर की है, यानी जो गिल्टी है, जिसने गलती की है। तो एरेंट का एक तो मतलब होता है गिल्टी और एक मतलब होता है एरेंट का, ये ट्रैवलिंग में यूज होता है, जो व्यक्ति हमेशा घूमता रहता है, घूमने का शौकीन होता है, उसको बोलते हैं एरेंट। तो ये आपके, आ, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी आ सकता है, आ, डेफिनेटली वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के लिए बहुत यूजफुल है ये। और ये है अरेंट, और इस अरेंट का मतलब है एब्सोल्यूट यानी पूरी तरीके से। देखिए ये यहाँ पर लिखा हुआ है फोटो में अरेंट नॉनसेंस यानी कंप्लीट नॉनसेंस।
तो इस तरह से ये वर्ड यूज होते हैं और जो मैं लिंक आपको बता रहा हूं उस तरीके से आप याद रखेंगे तो जिंदगी भर आप कभी भूलेंगे नहीं। अरेंट का मतलब है एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट मैंने कैसे पता किया? क्योंकि ए और ए, एब्सोल्यूट में ए है और अरेंट में ए है। और एरेंट का मतलब है एरोनियस, यानी ई है, ई का मतलब है एरर, जो एरर कर रहा है वो कैसा है, वो गिल्टी है। तो इस तरह से इसको आप हमेशा के लिए याद रख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए फ्रिवोलस। फ्रिवोलस का मतलब है सिली, मूर्खतापूर्ण, यानी गंभीरता से विचार ना करने वाला या तुच्छ या ओछा, उसको हम बोलेंगे frivolous. Playful, frolicsome, perky, light hearted, flippant. Flippant एक बहुत अच्छा वर्ड है, फ्लिपेंसी, ओछापन या तुच्छपन, उसको बोलेंगे फ्लिपेंट। एडजेक्टिव हो गया फ्लिपेंसी, आपका नाउन हो गया सिली। और इसका एक इडियोटिक भी होता है, इडियोटिक, ट्रिवियल और फूलिश। देखिए ये आप फोटो देख सकते हैं, ये फूलिश एक्टिविटी है। और इसका एंटोनिम होगा सेंसिबल, सीरियस और सेन। सेन का मतलब होता है सेंसिबल, सेन। तो इंसेन इसका उल्टा होगा, इंसेन का मतलब जो समझदार नहीं है उसको बोलेंगे इंसेन। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, while games are still dismissed by many as frivolous, vacuous and lacking any artistic merit. While games are still dismissed by many as frivolous, vacuous and lacking any artistic merit. Games को बहुत सारे लोग डिस्करेज करते हैं, बोलते हैं कि ये तो फ्रिवोलस चीज़ है, सिली चीज़ है, वैकुअस है, खाली है, मतलब इसमें कोई आर्टिस्टिक मेरिट नहीं है। गेम्स के बारे में कुछ लोग बोलते हैं, आ, तो ये उनका ओपिनियन है। तो फ्रिवोलस का मतलब हो गया silly, flippant, perky, frolicsome, idiotic, trivial and foolish. ये हुआ फ्रिवोलस का सिनोनिम्स। और इसके एंटोनिम्स डेफिनेटली होंगे सेंसिबल, सीरियस और सेन। चिकनरी का मतलब होता है आ, धोखा देना। धोखा देने की जो क्रिया होगी, जो प्रोसेस होगा, उसको हम बोलेंगे चिकनरी। और चिकनरी एक नाउन है क्योंकि ये एक चीज का नाम है। और इसके सिनोनिम्स होंगे आपके फूल, आ, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ब्लफ, ब्लफ मास्टर, एक अभिषेक बच्चन की फिल्म आई थी ब्लफ मास्टर, धोखा देने में जो पारंगत है उसको हम बोलेंगे ब्लफ मास्टर। सबटरफ्यूज, सबटरफ्यूज यानी कोई व्यक्ति यदि आपका फ्यूज उड़ा देता है तो उसका मतलब उसने आपको धोखा दे दिया। तो सबटरफ्यूज को आप इस तरीके से याद रख सकते हैं। स्विंडल, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है स्विंडल, ठीक है। डिसीट, और इसका नाउन फॉर्म होगा डिसेप्शन।
और इसका वर्ब फॉर्म होगा डिसीव, और ये नाउन है डिसीट यानी धोखा। शार्प प्रैक्टिसेस, शार्प प्रैक्टिसेस का मतलब होगा आपका धोखाधड़ी। और देखिए ये यहां पर मैंने एक इडियम लिया है, smoke and mirrors. Smoke and mirrors बहुत इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम, SSC सीजीएल एग्जाम के लिए। स्मोक एंड मिरर का मतलब है गलत काम करना, हैंकी पैंकी करना, चालाकी करना। हैंकी पैंकी का मतलब है चालाकी करना। और स्मोक एंड मिरर्स, देखिए ये कार्ड दिखा रहा है, अपना आई कार्ड कुछ चेंज कर दिया है इसने, तो उस तरीके से ये धोखाधड़ी है। ऑनेस्टी, ओपननेस, ट्रांसपेरेंसी और ट्रुथफुलनेस, ये इसके एंटोनिम्स हैं। एग्जाम्पल सेंटेंस मैंने एक दो काफ़ी सारे लिए हैं। The A F L is taking a close close look at the chicanery, but the reality is that it was within the rules, if not the spirit of the trading period. The obscuring or embellishment of the truth of a situation with misleading or irrelevant information. ये इसका मतलब है, मतलब जो सही चीज़ है उसको चेंज कर देना, उसको घुमा फिरा देना, इस तरह से उसको तोड़ मरोड़ कर देना, उसको हम बोलते हैं चिकनरी। देखिए the budget process is an exercise in smoke and mirrors. उसमें चेंजेस किए जा रहे हैं और जो जेन्युइन चीज़ है, जो ट्रुथ चीज़ है, उसको बताया नहीं जा रहा है, तो इसलिए इस सेंटेंस का मतलब है। और स्मोक एंड मिरर्स, ध्यान रखिए, स्मोक एंड मिरर्स इसका मतलब है धोखा देना। हैंकी पैंकी का मतलब है चालाकी। स्विंडल का मतलब है धोखा देना। सबटरफ्यूज, ब्लफ एंड फूल, ये मैंने वर्ड्स बताए हैं कुछ, अच्छे तरीके से इनको याद करिए आप। और नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, ये भी बहुत हाई फ्रीक्वेंसी वर्ड है और ये एक एडजेक्टिव है, सीडेंट्री। सीडेंट्री का मतलब है जो सिट सिटिंग पोजीशन में रहता है हमेशा। सीडेंट्री मतलब सिटिंग पोजीशन में हमेशा जो बैठा बैठा हुआ रहता है, आ, मतलब जिसका बॉडी का मूवमेंट बहुत कम है, एक्टिविटी बहुत कम है, उसको हम बोलते हैं सीडेंट्री, अधिक बैठा रहने वाला। और ये है एडजेक्टिव। देखिए, of a person tending to spend much time seated, somewhat inactive. और ये देखिए, ये बहुत अच्छा वर्ड है, डेस्क बाउंड, अपनी डेस्क से बंधा हुआ रहता है, डेस्क बाउंड रहता है। इनएक्टिव भी बोल सकते हैं इसको हम, सीडेंट्री। देखिए ये फोटो को देख के आप, सीडेंट्री लाइफ स्टाइल है इनकी, और इसीलिए देखिए ये ओबेसिटी के शिकार हैं, मोटापा फैल रहा है क्योंकि बैठे बैठे ये अपना लस्सी पी रहे हैं, टीवी चल रहा है, ये सारी चीज़ें। सीडेंट्री लाइफ स्टाइल है ये। और इसका एंटोनिम होगा आपका एक्टिव।
सेंटेंस देखिए इसके, we all walk a certain amount every day even if we are sedentary. हालांकि हम सीडेंट्री हो सकते हैं लेकिन उसके बावजूद भी हम कुछ ना कुछ तो पैदल डेली चलते ही हैं। He spoke from a sedentary position, मतलब वो बोला लेकिन सीडेंट्री पोजीशन से बोला, मतलब यानी बैठे बैठे वो बोला, चेयर पर बैठे हुए उसने अपना लेक्चर दिया। A sedentary job, sedentary job मतलब यहां पर आपको बैठे बैठे सारा काम करना पड़ता है, मूवमेंट नहीं होता, उसको हम बोलते हैं सीडेंट्री। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है सीडेंट्री का मतलब है अधिक बैठा रहने वाला। बैग्रेंट, बैग्रेंट को देखिए आप कैसे याद रखेंगे। बैग्रेंट का मतलब है घुमक्कड़, और देखिए इसके आखिरी में क्या वर्ड लगा हुआ है, रेंट। जो रेंट पर रहता है वो मकान बदलता रहता है और घूमता रहता है। इसको आप इस तरीके से याद रख सकते हैं। हालांकि उसकी स्पेलिंग रेंट की आर ई एन टी होती है, लेकिन ये याद करने के लिए मैं आपको ट्रिक बता रहा हूं। बैग रेंट मतलब रेंट पर जो रह रहा है, और रेंट पर रहने वाला कैसा होता है, जो घूमता रहता है। तो बैग रेंट का मतलब होगा घुमक्कड़, जो बंजारा टाइप के व्यक्ति होते हैं। आ, बंजारा एक आ, वो भी होती है, प्रजाति भी थी, बंजारा, बंजारा के, बंजारा टाइप के लोग थे पहले। वॉन्डरर, ट्रैम्प, वेगाबॉन्ड, बंजारा को हम बोलते थे नोमैड या नोमैडिक। नोमैडिक तो एडजेक्टिव हो जाएगा, नोमैडिक एक एडजेक्टिव है, नोमैड बोलते थे उनको जो बंजारा जाति के जो लोग थे। ड्रिफ्टर, एक जगह से दूसरी जगह घूमने वाले, ड्रिफ्टर। रोमिंग, ये तो एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, बहुत कॉमन वर्ड है रोमिंग। और आइटिनीरेंट, ये ट्रैवलिंग में यूज होता है, आइटिनीरेंट, घूमने वाले लोग, ठीक है। ट्रैम्प को आप कैसे याद रखेंगे, जो रैंप पर चल रहा है, रैंप पर घूम रहा है, उसको बोलते हैं ट्रैम्प, यानी घूमने वाला व्यक्ति। तो इस तरीके से इसको आप याद रख सकते हैं। सेटल्ड और रेजिडेंट, जो एक जगह सेटल्ड हो गया है वो वॉन्डरर नहीं है, क्योंकि वो एक जगह सेटल हो गया है। और एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए इसके, 25 years ago a plasterer from Glasgow named Jim Anderson took me in when I was more or less a vagrant in his country. मैं उसकी कंट्री में एक घुमक्कड़ था, लेकिन उसने मेरे, मेरे को अंदर रहने की जगह दी। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं बुलिश। देखिए बुलिश और बेयरिश ये दो वर्ड हैं और ये दोनों वर्ड आपके शेयर मार्केट में यूज होते हैं। बुलिश का मतलब होता है जब आप उम्मीद कर रहे हैं कि प्राइसेस जो शेयर्स के हैं वो बढ़ेंगे, और बेयरिश में आप उम्मीद कर रहे हैं कि प्राइसेस शेयर्स के घटेंगे या नीचे जाएंगे। तो इस तरह से ये बुलिश का मतलब होता है आशावादी और बेयरिश का मतलब होता है निराशावादी। यानी बुलिश का मतलब है जो जिसको उम्मीद है, जो आशावान है कि प्राइसेस बढ़ेंगे, और बेयरिश का मतलब है कि उसको लग रहा है कि प्राइसेस घटेंगे। इसका एक लॉजिक ये हो सकता है कि बेयरिश, बेयर जो होता है भालू, वो हमेशा नीचे की तरफ देख के चलता है, और बैल जो होता है वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ देख के चलता है। इसका एक ये लॉजिक हो सकता है।
कि बुलिश और बियरिश, होपफुल, बायंट, ये बायंट बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, कई एग्जाम में आ चुका है। होपफुल है इसका मतलब बायंट का। होपफुल, अपबीट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, अपबीट यानी कॉन्फिडेंट यानी होपफुल। और देखिए ये फोटो से आप देख सकते हैं, ये है बेयर और ये है बुल। बुल इंडिकेट कर रहा है, देखिए अपवर्ड ट्रेंड को इंडिकेट कर रहा है और ये लोअर्ड ट्रेंड को इंडिकेट कर रहा है। तो पेसिमिस्टिक और बेयरिश इसके एंटोनिम्स होंगे। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, it is difficult to know when the bear will turn bullish और what will ultimately cause the turn in the market and the global economy. सही है, ये बात प्रिडिक्ट करना बहुत कठिन है कि कब मार्केट बुलिश हो जाएगी और कब मार्केट बेयरिश हो जाएगी, क्योंकि बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है कि कब मार्केट बुलिश होगी और कब बेयरिश होगी। तो बुलिश का मतलब है होपफुल और बेयरिश का मतलब है पेसिमिस्टिक। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। इरसाज का मतलब है नकली यानी बोगस या फेक या काउंटरफीट। काउंटरफीट बैंकिंग में बहुत यूज होता है, नकली नोट को हम बोलते हैं काउंटरफीट। और आर्टिफिशियल, फेक, बोगस और फोनी। आ, फोनी का मतलब होता है पाखंडी व्यक्ति या ढोंगी व्यक्ति, उसको हम बोलते हैं फोनी। और इसके लिए एक वर्ड और है इंग्लिश में, impostor, I M P O S T R, impostor का मतलब भी वही होता है ढोंगी, ढोंग करने वाला। बोगस, काउंटरफीट, आर्टिफिशियल और फेक। देखिए इस चित्र में ये असली है और ये नकली है, डिपिक्ट कर रहे हैं इसमें फोटो से। और इसका एंटोनिम होगा ओरिजिनल और जेन्युइन। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए इसके, the costumes to have been Issa's quality crowns, obtrusive trains, purple velvet and ermine. Obtrusive का मतलब होता है कंस्पिकुअस, जो दूर से साफ साफ दिखाई दे रहा है। तो इरसाज का मतलब है इरोनियस से आप इसको याद रख सकते हैं। इरसाज मतलब इरोनियस, यानी उसमें कोई ना कोई गड़बड़ी है। तो इस तरीके से इसको आप याद रख सकते हैं। इम्पोस्टर एक वर्ड मैंने बताया है, इम्पोस्टर, और इसका काउंटरफीट मैंने एक बताया, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये। नेक्स्ट देखिए लेविटी। <clears throat> लेविटी का मतलब होता है ओछापन, हंसी मजाक करना या हल्कापन, कोई चीज का सीरियस, सीरियस में नहीं लेना उसको। लाइटनेस, ह्यूमर, फ्लिपेंसी, ये मैंने अभी बताया था। जोकीनेस, लेविटी, ठीक है। देखिए फोटो देख सकते हैं आप, हंसी मजाक चल रहा है और he is not taking things seriously. और इसका एंटोनिम होगा ग्रेविटी और सीरियसनेस। ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्रेविटी ऑफ द सिचुएशन, यानी सिचुएशन की सीरियसनेस।
एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, amid all the flippancy you really felt like you were getting to know Condon. ये किसी सिटी का नाम है और फ्लिपेंसी का मतलब है हल्कापन, सीरियसली नहीं होना, उसको हम बोलते हैं लेविटी या फ्लिपेंसी। फ्लिपेंसी को आप फ्लिप कवर से याद रख सकते हैं। फ्लिप कवर जो होता है बहुत हल्का होता है, मोबाइल का जो फ्लिप कवर होता है बहुत हल्का होता है, उससे आप इसको याद रख सकते हैं। लेविटी, लेविटी का मतलब है ओछापन। अष्टवाइल, अष्टवाइल का मतलब है भूतपूर्व, यानी जो पहले थे और अब नहीं है, फॉर्मर। ठीक है, एक होता है फॉर्मर और एक होता है latter, L A double T E R. एक होता है लेटर और एक होता है फॉर्मर। फॉर्मर मतलब पहले वाला, लेटर मतलब बाद वाला। एक्स, एक्स भी बोलते हैं हम। देन मतलब तत्कालीन, देन का मतलब हो गया तत्कालीन, एक्स का मतलब भूतपूर्व और फॉर्मर का मतलब भी होगा भूतपूर्व। अष्टवाइल, देखिए ये हमारे भूतपूर्व प्राइम मिनिस्टर हैं मनमोहन सिंह, और इसका एंटोनिम होगा करेंट या प्रेजेंट। और इसके लिए एक वर्ड और होता है इनकम्बेंट। इनकम्बेंट का मतलब भी वही है, इनकम्बेंट वर्ड में मैं आपको बताऊंगा अभी। इनकम्बेंट का मतलब है कि प्रेजेंट में जो ऑफिस होल्डर है उनको, उसको हम इनकम्बेंट बोलते हैं। और इनकम्बेंट का मतलब नेसेसरी भी होता है, यानी ऑब्लिगेटरी। देखिए इनकम्बेंट आ गया। इनकम्बेंट का यहां पर लिखा हुआ है पदाधिकारी यानी ऑफिस होल्डर। जो प्रेजेंट में ऑफिस होल्डर है उसको हम बोलते हैं incumbent. Narendra Modi is the incumbent prime minister of India, incumbent. तो इनकम्बेंट के दो मतलब होते हैं। एक तो इनकम्बेंट का मतलब है necessary for someone as a duty और रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी किसी के लिए कोई चीज का आवश्यक होना, बाइंडिंग होना, ऑब्लिगेटरी होना, मैंडेटरी होना और कंपलसरी होना। एक तो ये है इनकम्बेंट का मतलब, और एक इसका मतलब है करेंटली होल्डिंग ऑफिस। जो करेंटली ऑफिस होल्डर है उसको भी हम बोलते हैं इनकम्बेंट। ये हमारे इनकम्बेंट पीएम है और इसका एंटोनिम होगा, इनकम्बेंट का होगा फॉर्मर, क्योंकि इनकम्बेंट का मतलब होता है करेंट, तो फॉर्मर होगा, और आपका ऑब्लिगेटरी का होगा ऑप्शनल। मतलब दोनों मीनिंगों के ये अलग अलग एंटोनिम्स हैं। मीनिंग के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपका आंसर क्या होगा। यदि आप मैंडेटरी के सेंस में उसको यूज कर रहे हैं तो आपका आंसर ऑप्शनल होगा, और करंट के सेंस में यूज कर रहे हैं तो फॉर्मर आपका आंसर होगा। It is incumbent on the government, मतलब गवर्नमेंट के लिए ये चीज आवश्यक है, उसको ऐसा करना चाहिए, वो बाध्य है इसको करने के लिए। तो it is incumbent on the government to give a clear lead.
The government realised that it was incumbent on them to act. Government ने रियलाइज किया कि उनके लिए आवश्यक था कि वो एक्ट करें, ठीक है। और नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, the incumbent president was defeated. जो ऑफिस होल्डर था, जो करंट प्राइम मिनिस्टर था, वो हार गया था, उसको हरा दिया गया था। तो इनकम्बेंट के दो मतलब मैंने बताए हैं और दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और यहाँ पर आप हमेशा याद रखिए, इनकम्बेंट के बाद यहाँ पर आप लगाएंगे ऑन, इनकम्बेंट के बाद ऑन आएगा यहाँ पर, और अप्राइज के बाद ऑफ आता है। रेंसिड, रेंसिड का मतलब है जो ऑफ हो गया है, जो सड़ा हुआ है, जो बासी है। कोई चीज बासी होती है तो उसको हम बोलते हैं स्टेल। स्टेल का मतलब है बासी, ऑफ का मतलब है खराब हो गया है वो। और इसके लिए एक वर्ड है प्यूट्रिड, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है प्यूट्रिड, ठीक है। और रॉटन, रेंसिड मतलब रॉटन, रेंसिड मतलब रॉटन, सड़ा हुआ, एडजेक्टिव है ये। देखिए फोटो में ये खराब हो गए हैं, सड़ गए हैं। एंटोनिम देखिए, fresh, the curd is rancid, और आप बोल सकते हैं the curd has gone off, इस तरह से भी बोल सकते हैं। तो रेंसिड का मतलब है रॉटन और रॉटन का मतलब है सड़ा हुआ। रिपग्नेंट, रिपग्नेंट का मतलब है डिस्टेस्टफुल, यानी अरुचिकर। कोई चीज खराब हो गई है, कोई चीज अच्छी नहीं लग रही, कोई चीज घृणास्पद है, उसको हम बोलते हैं रिपग्नेंट। रिपग्नेंट का मतलब है जो आपको रिपेल करता है। रिपेल का मतलब है अट्रैक्ट का उल्टा होता है रिपेल। रिपेल मतलब जो अट्रैक्ट नहीं करता, तो इसलिए रिपेल से आप इस वर्ड को याद कर सकते हैं। Repugnant is anything that is, that is repellent. Disgusting, sickening, जिससे आपकी हालत बीमार जैसी हो जाती है, सिकनिंग जो है। नॉजिएटिंग, ये बहुत अच्छा वर्ड है नॉजिएटिंग। नॉजिएटिंग का मतलब है सिकली फीलिंग, बीमार जैसी फीलिंग होना, उसको बोलते हैं नॉजिएटिंग। और इसका एक मतलब और होता है इनकम्पैटिबल विद, मतलब असंगत होना, किसी चीज के साथ मेल नहीं खाना, उसको हम बोलते हैं इनकम्पैटिबल। तो रिपग्नेंट का एक मतलब और है incompatible with, incompatible with, repugnant का ये मतलब। तो रिपग्नेंट, इनकम्पैटिबल विद के, इनकम्पैटिबल के बाद विद आएगा, इसलिए मैंने ये दिखाया है यहाँ पे, और रिपग्नेंट के बाद टू आएगा, रिपग्नेंट के बाद आप लगाएंगे टू। तो देखिए ये फोटो आप देख सकते हैं, डिस्टेस्टफुल है, ये खाना डिस्टेस्टफुल है, ये भी सड़ गया है, डिस्टेस्टफुल है। और इसका एंटोनिम होगा प्लीजेंट और टेस्टफुल, ये इसके एंटोनिम होंगे। और अब देखते हैं इसके आपके example sentence, cannibalism seems repugnant to us.
कैनिबलिज्म मतलब जिसमें आ, मांस का यूज होता है, मांस खाते हैं, उसको हम बोलते हैं cannibalism. A bylaw must not be repugnant to the general law of the country, मतलब एक एक्स्ट्रा जो लॉ बनाना है, एक बाय लॉ बना रहे हैं, वो मेन लॉ के साथ रिपग्नेंट नहीं होना चाहिए, वो उसके साथ कंपेटेबल होना चाहिए, इनकम्पेटेबल नहीं होना चाहिए, ये इसका मतलब है। तो रिपग्नेंट का मतलब है डिस्टेस्टफुल, या जो चीज आपको रिपेल करती है उसको हम बोलेंगे रिपग्नेंट। टैपिड, टैपिड का मतलब है गुनगुना, और इसके दो मतलब हैं। एक तो पानी के सेंस में यूज होता है, specially of a liquid only slightly warm, और ल्यूक वॉर्म। ल्यूक वॉर्म वाटर को हम बोलते हैं गुनगुना पानी, गुनगुना, ठीक है। और इसका एक मतलब होता है अनएंथुजियास्टिक, जैसे आ, कोई प्रोग्राम किया आपने और इसका रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आया तो उसको आप बोलेंगे टैपिड रिस्पॉन्स या ल्यूक वॉर्म रिस्पॉन्स, यानी ठीक ठाक रिस्पॉन्स आया, इंथुजियास्टिक अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आया। देखिए हाफ हार्टेड इसका मतलब होगा और अपैथेटिक इसका मतलब होगा, मतलब दो सेंस में ये यूज होता है। गुनगुना पानी यानी ठीक ठाक, ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म, उसको हम बोलेंगे टैपिड। और एक इसका मतलब होता है अनइंथुजियास्टिक, और इसके एंटोनिम्स होंगे वार्म और इंथुजियास्टिक। इसका एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, the response of the marketing campaign was only tepid. Marketing campaign का जो रिस्पॉन्स था वो अनइंथुजियास्टिक था, उत्साहहीन था, सही नहीं था। My doctor asked me to take those pills with tepid water. मेरे डॉक्टर ने कहा कि इन पिल्स को गुनगुने पानी से मुझे लेना है। इनंडेशन या इनंडेटेड, किसी चीज की बाढ़ आ जाना, किसी चीज का फ्लड, उसको हम बोलते हैं इनंडेट। देखिए इन्होंने कोई एड वगैरह डाला होगा तो कितने सारे इनके पास लेटर्स आ गए हैं, एक बाढ़ आ गई है इनके पास लेटर्स की, तो उसको हम बोलते हैं inundation. Flood, overflow, deluge. Deluge हम बोलते हैं पा, पानी की जो बाढ़ आ जाती है लिटरली उस, उसको हम बोलते हैं डिल्यूज। टोरेंट, बौछार जो तेज पड़ती है पानी की, उसको हम बोलते हैं टोरेंट, यानी इसका भी सेंस वही है। और इन्फ्लक्स, इन्फ्लक्स, टोरेंट और डिल्यूज, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, टोरेंट और इन्फ्लक्स। किसी चीज का, किसी चीज का एकदम से बाढ़ आना, बहुत ज्यादा तेजी से उस चीज का बढ़ना। और इसका एंटोनिम होगा ट्रिकल। ट्रिकल हम बोलते हैं पानी की एक छोटी सी धारा, उसको हम बोलते हैं ट्रिकल या स्मॉल क्वांटिटी, इसलिए ये ट्रिकल वर्ड यूज हुआ है। An inundation of rugby fans, बहुत अच्छा सेंटेंस है। रग्बी फैंस का इनंडेशन के बारे में बोल रहे हैं, वहां पर बहुत सारे लोग इकट्ठे हो गए। तो इसमें तीन वर्ड हैं, डिल्यूज, टोरेंट और इन्फ्लक्स। नेक्स्ट वर्ड देखिए क्रिटिक। क्रिटिक का ये नाउन है। क्रिटिक का मतलब है आ, किसी का डिटेल्ड एनालिसिस, उसको हम बोलते हैं क्रिटिक।
देखिए अप्रेजल, रिव्यू, राइट अप, ये इसके सिनोनिम्स होंगे और इसका एंटोनिम होगा <coughs> प्रेज करना, फ्लैटरी करना या कॉम्प्लीमेंट करना। क्योंकि क्रिटिक का मतलब होता है कि हम एनालिसिस करते हैं, उसकी क्रिटिकल, क्रिटिकल एनालिसिस होता है, वो उसकी आलोचना करते हैं और उसको एनालाइज करते हैं, इसलिए इसका जो एंटोनिम होगा वो फ्लैटरी और प्रेज होगा। A critique of Marxist historicism, उसका एक एनालिसिस है ये। तो बहुत सारे मैंने इंपॉर्टेंट वर्ड इसमें लिए हैं और यहाँ पर मैं आपका रिवीजन करवाऊंगा और रिवीजन में मैं, मैंने कुछ वर्ड इसमें लास्ट अपने वीडियो ट्यूटोरियल से लिए हैं, तो उन वीडियो ट्यूटोरियल को भी आप ध्यान से आप देख लीजिए, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे वो सारे वीडियो ट्यूटोरियल, आप पार्ट वन, पार्ट टू, पार्ट थ्री के नाम से। हिंदी के आपको अलग प्लेलिस्ट में मिलेंगे और इंग्लिश के आपको अलग प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो ज़्यादातर वर्ड मैंने आपको आपके लिए उस वाली लास्ट वीडियो ट्यूटोरियल में से इसलिए लिए हैं ताकि आपको उन वर्ड्स का भी रिवीजन हो जाए, पहले वाले जो वर्ड हैं, और करेंट वर्ड का भी रिवीजन हो जाए। देखिए लुगुब्रियस का मतलब होता है दुखी यानी लेमेंट। एक्रोफोबिया का मतलब होता है ऊंचाई से जो डर होता है उसको हम बोलते हैं एक्रोफोबिया। फ्लंक का मतलब होता है फेल हो जाना, ये यूएस इंग्लिश में बहुत फेमस वर्ड है फ्लंक। यूबिक्विटस का मतलब है जो चीज हर जगह प्रेजेंट है उसको हम बोलते हैं यूबिक्विटस। बैगरेंट मैंने अभी बताया है, जो घूमता रहता है उसको हम बोलते हैं बैगरेंट। तो इसके लिए वर्ड आएगा आपका होमलेस पर्सन, जिसको होबो भी बोलते हैं। इरसाज का मतलब होता है कोई चीज जो नकली है या बोगस है। एस्क्यू का मतलब होता है एस्केप या अवॉइड करना, ठीक है। फ्लिपेंट, फ्लिप कवर का मैंने एग्जाम्पल दिया था, यानी आपका फ्रिबोलस। कैपिचुलेट, जो कैपिटल अपनी दे देता है यानी सरेंडर कर देता है, मैंने सबके एग्जाम्पल दिए थे। और आर्बिट्रेट का मतलब है इंटरवीन, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपका रिवीजन भी होता जा रहा है। ये पार्ट टू है। रिलेंटलेस मतलब जो पीछे हटने को तैयार नहीं है उसको हम बोलेंगे रिलेंटलेस यानी अनयील्डिंग। तो ये हो गया आपका रिलेंटलेस। वेग का मतलब होता है अनक्लियर, वेग। अबेट का मतलब होता है सबसाइड होना, किसी चीज का कम हो जाना, जैसे मैंने मिटिगेट बताया था वही है अबेट। अबेट का मतलब होता है सपोर्ट करना। परसू, परसू का मतलब होता है, बहुत सिंपल वर्ड है, फॉलो करना। इम्पेकेबल हम ऐसी चीज को बोलेंगे जो पूरी तरीके से परफेक्ट है यानी फॉल्टलेस है। ऑब्स्क्यूर का मतलब होता है अनक्लियर, एक्चुअली वेग का होगा अनसर्टेन और ऑब्स्क्यूर का होगा अनक्लियर, लेकिन मैं लगा देता हूं यहां पर। सीजलेस का होगा आपका परपेचुअल, कंटिन्यूअस।
बुलिश का होगा आपका ऑप्टिमिस्टिक, और चिकेनरी का होता है आपका धोखाधड़ी यानी स्विंडल। एक पार्ट और है इसका, पार्ट थ्री, ये लास्ट पार्ट है इसका, इस पार्ट को भी देख लीजिए। क्रिटिक का मतलब होगा डिटेल्ड एनालिसिस, अभी पढ़ा है। इनंडेशन का मतलब होता है किसी चीज की बाढ़ आ जाना यानी इन्फ्लक्स, उसको हम टोरेंट भी बोलते हैं। टैपिड का मतलब होता है गुनगुना, यानी इसका होगा आपका ल्यूकवार्म। रिपग्नेंट का होगा डिस्टेस्टफुल। परसू का होगा फॉलो। एक एक वर्ड को मैं कई कई बार ले लेता हूं <coughs> ताकि आपका अच्छे तरीके से रिवीजन हो जाए। इंपैकेबल का होगा फॉल्टलेस। ऑब्स्क्यूर, देखिए फिर से लिया है ये वर्ड मैंने, इसका है अनक्लियर। सीजलेस, परपेचुअल। बुलिश, जो ऑप्टिमिस्टिक है उसको हम बोलेंगे बुलिश। और रेंसिड का मतलब है प्यूट्रेट यानी सड़ा हुआ। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए, आपके एग्जाम्स के लिए कैसा लगा ये। आ, वैसे तो ये वीडियो आपको डेफिनेटली बहुत यूजफुल लगा होगा, और यदि आपको ये पर्सनली बहुत पसंद आया वीडियो और मेरा प्रेजेंटेशन और पढ़ाने का तरीका आपको अगर पसंद आया तो ज़रूर इसको लाइक करिए और शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। और यदि आप फर्स्ट टाइमर हैं इस चैनल पर और फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, आ, मेरा नाम बसंत सिंघल है और ये चैनल का नाम है English Advantage. और यदि आप जुड़ना चाहते हैं हमारे साथ तो मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस चैनल पर। और ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करिए, ज़रूर हमारे साथ जुड़िए। और मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि आपको इसी तरीके के वीडियो इस चैनल पर मिलेंगे जो कि एग्ज़ाम ओरिएंटेड होते हैं, पूरी तरीके से रिजल्ट ओरिएंटेड होते हैं। और हमारे जो दूसरे जो स्टूडेंट्स हैं जिनको सफलता ऑलरेडी मिल चुकी है, यदि आप डेफिनेटली सारे वीडियो देखते हैं और ग्रेस्प करते हैं और मन लगा के पढ़ाई करते हैं तो डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी। जिस भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसमें आपको डेफिनेटली सफलता मिलेगी। तो इस चैनल पर जितने भी वीडियो हैं आ, सारे वीडियो को देखिए आप, आ, सभी अलग अलग हैं, क्लोज टेस्ट के अलग हैं, सेंटेंस करेक्शन के अलग हैं, वोकेबलरी के अलग हैं। तो इस तरह से सारे वीडियो को देखिए, एक वीडियो से उतना कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। जब आप सारे वीडियो देख लेंगे तो उससे आपको काफ़ी एक कमांड बन जाएगी सब्जेक्ट पर और काफ़ी कॉन्फिडेंस आ जाएगा। सारे वीडियो आप देखिए। और यदि आप मैनेज कर सकते हैं तो ज़रूर अपने फ्रेंड्स को बताइए, अपने कॉलीग्स को बताइए और अपने रिलेटिव्स को बताइए इस चैनल के बारे में, क्योंकि बहुत सारे लोग कोचिंग वगैरह जो है वो अफोर्ड नहीं कर पाते। तो यदि आप उनकी हेल्प करते हैं तो डेफिनेटली वो आपका एहसान मानेंगे और आपके लिए थैंकफुल रहेंगे। तो ज़रूर आप जुड़िए इस चैनल से, ज़रूर सब्सक्राइब करिए, मैं आपका स्वागत करता हूं। और ये मेरी कुछ लिंक्स हैं, इन लिंक्स के थ्रू आप जुड़ सकते हैं। ये सारा डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा, उसके थ्रू फेसबुक का है, आ, ये English Advantage ग्रुप बनाया है एक, फेसबुक पर है, काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं इसमें, तो इसके साथ आप जुड़ सकते हैं। ट्विटर का ये लिंक है, ये मेरा यूट्यूब चैनल का लिंक है, इसको आप शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। ये लिंक लिंक्डइन का है, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हैं यदि कोई प्रॉब्लम है आपको तो। और ये है मेरा ईमेल आईडी, तो इन लिंक्स के थ्रू आप मुझसे जुड़ सकते हैं। तो वंस अगेन मैं आखिरी में यही बोलूँगा कि thank you very much for watching this video and I wish you all the best for your bright future. Thank you.